हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. ये हमारा लेक्चर नंबर 14 है और अभी हम कह सकते हैं कि हमारी Binary Search की प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज चल रही है। पिछली एक वीडियो आई थी जहाँ पर आपने दो तीन क्वेश्चन सीख लिए, बहुत ही अच्छे लेवल क्वेश्चन, फेमस क्वेश्चन थे वो। ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं इंटरव्यूज के अंदर या फिर ऑनलाइन असेसमेंट के अंदर। इस वीडियो के अंदर हम बहुत सारे अच्छे अच्छे अट्रैक्टिव फेमस क्वेश्चन करने वाले हैं। अगर मैं नाम लूं तो हम बात करेंगे find the pivot in an array, pivot, pivot जो भी आप बोलते हैं। सेकंड, आपको एक Rotated और Sorted array के अंदर एक एलिमेंट को सर्च करना है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और कोड करते टाइम बिल्कुल मजा आ जाएगा। इसकी सॉल्व करने के लिए तीन अप्रोचेस हमारे पास पड़ी होंगी, ठीक है। उसके बाद एक आपको नंबर दे रखा है, उसका आपको Square Root निकालना है यूजिंग Binary Search. मजा आ रहा है। और सिर्फ नॉर्मल इंटीजर की फॉर्म में नहीं, डेसिमल के आगे प्रेसिजन लगा करके, हाँ यार 5.123 इस प्रकार से, ये भी हम साथ में उसमें करने वाले हैं एडिशन। उसके बाद में एक ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो कि Google इंटरव्यूज में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जिसकी वेरिएशन बार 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 Google इंटरव्यूज में आपको दिखी जाती है। मैंने रिसेंटली फ्लिपकार्ट के इंटरव्यूज दिए थे, Amazon के अंदर टीम स्विच करने के लिए इंटरव्यूज दिए थे, वहां पर भी मेरे पास उस क्वेश्चन की वेरिएशन आई थी। तो अगर मैं बात करूं Binary Search के एडवांस क्वेश्चन के बारे में, तो अगर आपने वो वाला क्वेश्चन कर लिया तो आप Binary Search का कोई भी एडवांस क्वेश्चन कर सकते हैं, डन। चाहे वो किसी भी कंपनी में कोई भी पूछ रहा हो, आप कर लोगे। तो बहुत ही फ्रूटफुल सेशन आपके लिए होने वाला है। और अगर आपको याद हो तो लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको आ, बिल्कुल एंड में बोला था कि आपका एक Homework है जिसमें आपको क्या करना है, आपको एक क्वेश्चन कंप्लीट करके लाना है, एक क्वेश्चन सॉल्व करके लाना है। वो क्वेश्चन क्या था, find pivot in an array. इतनी सी चीज बोली थी आपने, मुझे पता है आपने बहुत सारे बच्चों ने कर लिया होगा, किसी किसी को डाउट होगा तो वो डाउट अभी सॉल्व करवा देंगे। और हम क्यों करना चाह रहे हैं वो भी आपको पता लगेगा। इसको करने के बाद हम अगले क्वेश्चन में यूज कर रहे होंगे। तो पहले समझते हैं Pivot in an array क्या चीज है। पहले हम समझते हैं इनपुट क्या है। मैंने आपको बोला कि दोस्त इनपुट में ना मेरे पास एक एरे पड़ा हुआ है जिसके अंदर मान लेते हैं कि वो Sorted array है, 1 2 3 7 9 इस प्रकार। ये जो है वो Sorted है, ठीक है, एक Sorted है हमारे पास पड़ा हुआ है। मैंने क्या किया, इसको रोटेट कर दिया, रोटेट कर दिया दो नंबर से, तो दो नंबर उठ के ऐसे पीछे से यहाँ पे लग गए। तो ये क्या हो गया, 7 9 1 2 3। तो अब ये क्या हो गया, ये एक Rotated array हो गया। तो मैंने क्या बोला कि मेरे पास इनपुट में एक Sorted एंड Rotated array आ गया, तो मेरे को इनपुट में ये चीज दी हुई है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे आउटपुट में बताना है कि Pivot कौन सा है, इसका Pivot एलिमेंट कौन सा है। Pivot क्या होता है उस चीज को हम समझते हैं। अगर मैं इस पर्टिकुलर एरे को एक ग्राफ की फॉर्म में दर्शाने का ट्राई करूं, मैं बोलूं कि यार एक ग्राफ बनाते हैं और उसमें दर्शाने की कोशिश करते हैं, तो मैंने बोला सेवन, ये मान लो मेरा अगर सेवन है, ये मान लो मेरा नाइन हो गया, ये लाइन चली गई ऐसे। फिर मेरा वन टू थ्री है, मेरा वन यहाँ पे कहीं पे होगा, टू यहाँ पे कहीं पे होगा, थ्री यहाँ पे कहीं पे होगा, इस प्रकार। तो जो मेरा ग्राफ है वो इस प्रकार का कुछ कुछ बन के आ रहा है कि ऐसा कुछ कुछ होगा। ये जो है मेरा सेवन है, ये मेरा नाइन है, ये मेरा वन है, ये मेरा टू है, ये मेरा थ्री है। तो ये आपका एक Sorted Rotated Array जिसका ऊपर हमने एग्जाम्पल दिया है, उसका ग्राफ कुछ इस प्रकार आ रहा है। अगर मुझे इसमें बताना कि Pivot एलिमेंट कौन सा है, तो देखो यार बहुत सारी इंप्लीमेंटेशन आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगी। कुछ लोग बोलेंगे आपको कि ये Pivot एलिमेंट है, कुछ लोग बोलेंगे आपको ये Pivot एलिमेंट है। हम क्या करने वाले हैं, हम इसमें से एक निकालने वाले हैं। लॉजिक वाइज या थॉट प्रोसेस वाइज दोनों का तरीका सेम रहने वाला है, ठीक है। अगर आपको एक समझ में आ गया तो आप दूसरा भी थोड़े बहुत ट्वीक्स करके निकाल लोगे। तो हम क्या करेंगे, हम मान के चल रहे हैं कि यार ये वाला जो एलिमेंट है ये Pivot एलिमेंट है, इसको हम सॉल्व करने का ट्राई करेंगे, ये आपको आगे जाकर फायदा देगा, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि हमें ना यार ये बता दो, आ, हमें इनपुट में ये वाला एरे दिया हुआ है, हमें Pivot एलिमेंट बता दो। तो आपने बोला भैया बहुत आसान है, इस वाले एरे का Pivot एलिमेंट क्या है, वन है। आपको कैसे पता लगा, इस ग्राफ में देख के। तो आपको क्या दिखा कि यार जो सबसे नीचे जो मिनिमम वैल्यू बन के आ रही है ग्राफ के अंदर, तो कोई भी ग्राफ हो उसकी जो मिनिमम वैल्यू आप यहाँ पे देख पा रहे हैं उसको आपने Pivot एलिमेंट बोल दिया। बहुत बढ़िया। अब सवाल ये है कि इसको कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे दोस्त?
So this video is sponsored by Relevel. अगर आप चाहते हैं कि सॉफ्टवेयर डोमेन में एंटर करते हैं और अच्छी अच्छी तगड़ी तगड़ी जॉब्स लेते हैं तो Relevel is a platform for you. यहाँ पर आपको बहुत सारी कंपनीज मिल जाएंगी। जैसे अगर हम बात करें तो CRED, one M G, Meesho, Urban Company, upGrad, बहुत अच्छे लेवल की कंपनीज जहाँ पर आप डेवलपर जॉब ले सकते हैं। अगर मैं बात करूँ लीडर बोर्ड की तो कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे हरमनप्रीत सिंह एंड बिस्वजीत पात्रा, जिन्होंने रिसेंटली हाइप्टो में बैक एंड इंजीनियर की प्रोफाइल को क्रैक किया है, जिसका C T C twenty eight point five lakh per annum है।
अगर लीडर बोर्ड पे आप बने रहते हैं तो आपको बहुत सारे प्राइजेस मिलने वाले हैं। बात करें कि अच्छा भैया कैसे कैसे क्या क्या करना है, सबसे पहले आपको टेस्ट के लिए रजिस्टर करना होता है। रजिस्टर करो, आपकी बैक एंड प्रोफाइल हो सकती है, फ्रंट एंड प्रोफाइल हो सकती है, एनालिटिक्स प्रोफाइल हो सकती है, बिजनेस डेवलपमेंट प्रोफाइल हो सकती है, बहुत सारे प्रोफाइल्स यहाँ पर है। कुछ भी आप ट्राई कर सकते हैं, टेस्ट देना है, इंटरव्यूज होंगे, इंटरव्यूज क्रैक करने और आपके बाद आपका ऑफर होगा। ये सारा का सारा प्रोसेस आप अपनी पहली जॉब यहाँ पर पंद्रह दिन में ले सकते हैं। गेट हायर्ड, ठीक है। यहाँ बहुत सारे टेस्ट हैं, आपको अपना फ्री स्लॉट बुक करना है अपने हिसाब से, टेस्ट देना है, क्रैक करना है, इंटरव्यू दे के बिल्कुल हीरो बनना है और फिर मुझे मैसेज करना भैया जॉब लग गई, मजा आ गया। यहाँ पर आपको मेरा कूपन कोड दिख रहा होगा या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसका आप यूज़ कर सकते हैं और फिर जितनी मर्जी जॉब ले लो। धन्यवाद।
मैंने बोला बहुत आसान है, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिंपल चीज़ है। हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ पर दो फंक्शंस हैं। पहला फंक्शन जो है इस प्रकार का है मोनोटॉनिक, अगला फंक्शन इस प्रकार का है मोनोटॉनिक। मोनोटॉनिक फंक्शंस के ऊपर मैं Binary Search लगा सकता हूँ। अगर मैं इसको एरे की फॉर्म में आपको दर्शाने का ट्राई करूँ एग्जाम्पल को,
ठीक है, तो array की फॉर्म में ये कुछ कुछ इस प्रकार का होगा। कैसा कि दोस्त सेवन नाइन वन टू थ्री, तो मुझे क्या दिख रहा है कि यार ये वाला पार्ट एक Sorted है और ये वाला एक पार्ट Sorted है, तो मैं Binary Search तो लगा सकता हूँ। ठीक है, Binary Search तो मैं लगा सकता हूँ और किसी प्रकार Binary Search का प्रयोग करके मैं क्या करूंगा, मैं Pivot एलिमेंट निकालने का ट्राई करता हूँ। ठीक है, एक नॉर्मल लॉजिक जो आपके दिमाग में आया होगा वो क्या होगा कि यार मैं सिंपल लीनियर सर्च लगा दूंगा, मैं पहले पहले वाला एलिमेंट देखूंगा, फिर सेकंड एलिमेंट देखूंगा, फिर थर्ड एलिमेंट देखूंगा, चौथा एलिमेंट देखूंगा, पांचवा एलिमेंट देखूंगा, और इस प्रकार मैं अपना Pivot एलिमेंट मिनिमम करके निकाल लूंगा। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, ओ ऑफ एन हो जाएगी, जो कि लीनियर सर्च कॉम्प्लेक्सिटी है। इसको हमने बोला कि नहीं दोस्त, मुझे लॉगरिथमिक टाइम में निकाल के दिखाओ। एन का मतलब है size of array, length of array, size of array, जो भी आप कहना चाहें। ठीक है, तो ये चीज मैं समझ में आई कि ठीक है यार Binary Search का हम प्रयोग करना चाह रहे हैं, पर सवाल है कि कैसे निकालोगे, अभी वो चीज़ थोड़ी क्लियर हुई है, उस चीज़ को हम क्लियर करने का ट्राई करते हैं। मान लो कि मैंने आपको बोला कि दोस्त ये रहा आपका ग्राफ, और आपको पता है कि यार स्टार्टिंग में जो है आपका ये आपका जीरोथ इंडेक्स है और ये आपका एन माइनस वन इंडेक्स है, इसको आप स्टार्ट बोल सकते हो, इसको आप एंड बोल सकते हो। ये दो वैल्यूज आपके पास पड़ी हुई हैं पहले से, आपको पता है कि यहाँ की वैल्यू जो है वो सेवन है, यहाँ की वैल्यू नाइन है, यहाँ की वैल्यू वन टू और यहाँ की वैल्यू थ्री है। ये वैल्यू आपको पता है और ये वैल्यू आपको पता है, आपको ये वैल्यू ये वैल्यू ये वैल्यू पता नहीं कहाँ पर होगी, स्टार्टिंग और एंडिंग की वैल्यू आपको पता है। ठीक है, ये वाली वैल्यू जो है ये आपको निकालनी है कि कौन सी वैल्यू है, Pivot एलिमेंट निकालना है बेसिकली। ठीक है, तो थोड़ा सा कम कंफ्यूज करते हुए वापस चलते हैं और इसको मिनिमाइज करके थोड़ा कम चीज़ें आपको बताते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो हमने क्या बोला कि ये ऐसा ही यही है और जीरो है और ये एन माइनस वन इंडेक्स है। ठीक है, इसको हमने लिख दिया कि जीरो इंडेक्स है और ये एन माइनस वन इंडेक्स है। इतनी चीज़ें मैं समझ में आ रही है, बहुत बढ़िया। अब Binary Search का जब मैं प्रयोग करता हूँ मुझे मिड निकालना पड़ता है यार, मैं मिड निकालता हूँ हमेशा इस प्रकार से और उस मिड के ऊपर प्रोसेसिंग कर रहा होता हूँ। तो मुझे क्या करना है, मुझे उस मिड के एलिमेंट की कोई कंडीशन ऐसी बनानी है जिसके द्वारा मैं अपना Pivot एलिमेंट निकाल लूँ। ठीक है, इसी यही चीज़ करते आ रहे हैं हम तक, हम Binary Search के जितने भी क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं। तो अगर मैं आपको ये चीज़ बोलूँ कि दोस्त A R R of mid is greater than is equal to A R R of zero, ये कंडीशन मैंने आपके सामने रख दी। क्या समझ आता है इससे कि मेरा जो मिड है, पहली बात क्या कहती है कि मेरा जो मिड है वो दो जगह हो सकता है, या तो इस पूरी लाइन में कहीं पर या तो इस पूरी लाइन में कहीं पर, दो ही जगह है उसके पास। जब मैं ये वाली कंडीशन लिखता हूँ कि मिड जो है वो greater than equal to array of zero है, तो इस वाली वैल्यू से बड़ी वैल्यू कहाँ मिलेगी, सिर्फ इसी लाइन में मिलेगी, इस लाइन पे तो नहीं मिल सकती क्योंकि इस लाइन में सारी की सारी वैल्यूज जीरो वाली वैल्यू से छोटी है, है ना।
ग्राफ में अगर मैं देखूं तो ये समझना मेरे लिए बहुत आसान हो रहा है कि यार इस वाली वैल्यू से सारी वैल्यूज छोटी इस लाइन में एग्जिस्ट करती हैं और इस वाली वैल्यू सारी बड़ी वैल्यूज इस वाली लाइन में एग्जिस्ट करती है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। तो ये कंडीशन क्या दिखाती है, अगर मैं इस लाइन को फर्स्ट लाइन बोल दूं, इस लाइन को सेकंड लाइन बोल दूं, तो ये कंडीशन आपको क्या दर्शाती है, ये दर्शाती है फर्स्ट लाइन, है ना। तो इस कंडीशन से मैंने ये बोल दिया कि फर्स्ट लाइन की बात कर रहा हूँ। मेरा Pivot एलिमेंट जो है यहाँ बैठा हुआ है, तो यानी कि ये दर्शाता है कि मेरा जो मिड है वो फर्स्ट लाइन में कहीं पे बैठा हुआ है। तो अगर मेरा मिड फर्स्ट लाइन पे कहीं पे बैठा है, मुझे तो आंसर में ये चाहिए, तो मुझे अपने स्टार्ट को आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला कि इस कंडीशन के केस में स्टार्ट को आगे बढ़ा देना, start is equal to mid plus one, बहुत सिंपल। एल्स अगर मैं लगा दूं तो अगर इफ ये वाली कंडीशन पहली लाइन को पॉइंट करती है तो एल्स किसको पॉइंट करेगा, ऑब्वियसली सेकंड लाइन को, जो कि ये वाली लाइन है। बहुत ही बढ़िया। तो एल्स में मुझे क्या करना है इस चीज़ को समझते हैं। अगर मैं मेरा मिड जो है वो इस लाइन पर लाई करता है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने एंड को पीछे लाना पड़ेगा। मेरा एंड करंटली यहाँ पे है, मुझे उसको यहाँ पर लाना पड़ेगा पीछे, तो मुझे एंड को पीछे लाना पड़ेगा, end is equals to mid. अब एक बहुत कॉमन डाउट वाला क्वेश्चन आपका आ रहा होगा कि भैया सब समझ आ गया, बट ये समझ नहीं आया कि आपने इसको मिड क्यों लिया है। मिड माइनस वन लेते आ रहे थे ना अब तक हम, मिड क्यों लिया? मैंने बोला कि आपने लास्ट वीडियो में जो मैंने आपको क्वेश्चन करवाया पीक इन the mountain है, कि आपने वो सॉल्व किया था? आपने बोला कि भैया भूल गया। तो बेटा वो देखो एक बार, वहां पे भी हमने एंड इक्वल टू मिड लिया था, तो रीजनिंग आपको वहां से पता लग जाएगा अच्छा इस रीजन की वजह से हमें हमने लिया था। फिर भी मैं आपको एक बार समझाता हूँ ताकि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाए, पर यार थोड़ा ढंग से पढ़ा करो, ऐसे बार बार सेम चीज़ मत समझाया करो मुझसे। तो अगर मैंने जब सेकंड लाइन की मैं बात करता हूँ, जब यहाँ पे मेरा Pivot एलिमेंट पड़ा हुआ है और मैंने आपको बोला कि यार एल्स वाले केस में गया जो कि दर्शाता है सेकंड लाइन को, इसका मतलब सेकंड लाइन पे कहीं पे मिड पड़ा हुआ है। अब मिड कहाँ हो सकता है? मिड यार बीच में भी कहीं पे हो सकता है और मिड इस Pivot वाले पॉइंट पे भी हो सकता है। तो अगर मैं ये लिख दूं कि end is equals to mid minus one, तो अगर मान लो कि एक ये वाला केस हो जिसमें मिड यहीं पर पड़ा हो ऑलरेडी, मैंने एंड को मिड माइनस वन कर दिया, तो मेरा एंड जो है वो ये मिड है, तो मिड माइनस वन ये वाला पॉइंट होगा, तो मेरा एंड जो है उठ के यहाँ पहुंच जाएगा यहाँ, और मेरा एस तो यहाँ पड़ा ही हुआ है। तो अब मेरा जो आंसर है वो कहाँ पे लाई करता है, यहाँ पे लाई करता है, जो कि केस ही नहीं है। मेरा आंसर तो भाई हमेशा ये होने वाला है ना, तो इसलिए मैंने एंड को मिड माइनस वन नहीं किया, इसलिए मैंने एंड को मिड कर दिया। थोड़ा बहुत आपको समझ में आएगा, पूरा आपको समझ में तो आएगा जब पिछले वाली वीडियो देख रखी होगी। तो क्या मैं इसको कोड करने का ट्राई करूं? चलो एक बार करके देखते हैं। चलो कोड मैंने वैसे ऑलरेडी करा हुआ है, ये तीसरी बार वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं, कभी ना कभी कुछ ना कुछ टेक्निकल फॉल्ट आता जा रहा है, तो परेशान हो चुका हूँ उस चीज़ से मैं। तो मुझे भी चीज़ें बिल्कुल एकदम ऑन पॉइंट आ चुकी हैं दिमाग में कि ठीक है इसको इस प्रकार बोलना होता है, इसको इस प्रकार करना होता है। तो ये और आपको मैं जल्दी से समझा देता हूँ एक बार, ठीक है। मैंने बोला कि दोस्त एस जो है स्टार्टिंग जो है जीरो से कर लेना, मैंने बोला कि एंडिंग जो है एन माइनस वन से कर लेना, और मैंने बोला कि दोस्त मिड तो आपको पता ही है फॉर्मूला क्या है, S plus E minus S E minus S by two slash और sorry semicolon while S less than E मैंने बोला क्या, पहली कंडीशन क्या कहती है, if A R R of mid क्या कहती है, यहाँ पे देखते हैं, mid is greater than equal to greater than equal to A R R of zero. इस केस में क्या करना दोस्त, एस को आगे बढ़ा देना, S is equal to mid plus one. Else वाले केस में क्या करना, ई को मिड कर देना। क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ जो मैंने आपको लॉजिक समझाया अभी ग्राफ वाला, उन्हीं लाइंस पर। फिर मैंने मिड को अपडेट कर दिया और मैंने फिर बेटा रिटर्न कर दिया एस को। अच्छा भैया एस को क्यों किया, ई को क्यों नहीं किया, अभी समझा देते हैं। क्या आपको ये वाला कोड समझ में आया? ठीक है भैया, आपने दो कंडीशन समझाई थी वो यहाँ पे लिख दिया आपने, बाकी चीज़ें हमें पहले पढ़ी हुई है। और ये एस जो आपने करा ये समझ में नहीं आया क्योंकि मैं आपको ड्राई रन करके नहीं दिखाया एग्जाम्पल, इसलिए आपको समझ में नहीं आया कि एस क्यों लिखा है, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो मैं इसको चला के देख लेता हूँ एक बार। इस केस में eight ten seven one three के केस में मेरा जो मिनिमम वैल्यू है वो है वन और इसका इंडेक्स है थ्री, तो मैं इसको एक बार चलाता हूँ, मेरा आंसर Pivot इज़ थ्री आना चाहिए। Pivot इज़ थ्री आ रहा है। मान लो कि मैं इस थ्री को पीछे ले जाऊँ, यहाँ पर अभी चार बार रोटेट हो गया, मेरा आंसर जो है वन है, मतलब कि मिनिमम वैल्यू जो है वन है, जो कि फोर्थ इंडेक्स पे मेरा आंसर फोर आना चाहिए। दोबारा रन करता हूँ, फोर आ गया। तो हमारा कोड तो हमने बिल्कुल सही लिखा हुआ है। एक बार हम ट्राई रन करेंगे तो हमें चीज़ समझ में आएगी कि ठीक है किस चीज़ किस लाइन से हम क्या चीज़ करने का ट्राई कर रहे हैं। चलो मैंने आपको एग्जाम्पल क्या दिया कि यार एक ऐसा केस होगा जिसमें आप क्या कर रहे होगे, मैं एक बार लिख देता हूँ यहाँ पे कि आपके पास वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं three eight ten seventeen one, इसके इंडेक्स क्या है zero one two three four. फिर मैंने बोला सबसे पहले आप क्या करोगे दोस्त, आप मिड निकालोगे zero plus four by two जो कि टू आ गया, यानी कि आपकी जो मिड वाली वैल्यू है वो ये है टेन। ठीक है, अब आपने इसके बाद क्या किया है, आपने ये वाली कंडीशन से कंपेयर किया लाइन नंबर ट्वेल्व के ऊपर कि यार एरे ऑफ मिड चेक करो greater than equal to A R R of zero है या नहीं। तो मैंने टेन को चेक किया greater than equal to three, तो भाई साहब ये तो ट्रू आ रहा है। तो ट्रू के केस में हम क्या करते थे, एस को आगे बढ़ा देते थे। अगर ये ट्रू आ रहा है इसका क्या मतलब है, पहले हम ये समझते हैं, आगे बढ़ाए थे नहीं बढ़ाते तो बात की बात है। हमने बोला कि ये ट्रू आ रहा है, इसका क्या मतलब है, यानी ये जीरो वाले से बड़ा है। तो अगर कोई भी चीज़ इस जीरो वाले से बड़ी है यानी वो इस वाले पार्ट में लाई करती है, यानी वो फर्स्ट लाइन में लाई करती है, फर्स्ट लाइन में लाई करती है, मेरा आंसर जो है वो यहाँ पड़ा हुआ है, तो मुझे अपने एस को आगे बढ़ाना पड़ेगा, इसलिए मैं अपने एस को आगे बढ़ा रहा हूँ। इसका मतलब क्या हुआ, मैं राइट वाले पार्ट को कंसिडर करूंगा। मेरा जो एस यहाँ पर पड़ा हुआ था और जो मेरा ई यहाँ पर पड़ा हुआ था, मैंने क्या किया, एस को आगे बढ़ा के इस वाले पार्ट में ले आया, यानी मैंने राइट वाले पार्ट को कंसिडर कर लिया। ठीक है, जब मैं एस या ई में चेंज कर रहा होता हूँ उसका मतलब बेसिकली ये होता है कि मैं डिसाइड करता हूँ मैं लेफ्ट पार्ट में जाऊँगा या राइट पार्ट में जाऊँगा। तो अब जो मेरे पास बचा हुआ है एरे वो कैसा है, वो है सेवनटीन और वन, इसका इंडेक्स है थ्री, इसका इंडेक्स है फोर। मैंने मिड निकाला और मिड क्या निकल गया, three plus four by two that is three. तो मेरा ये मिड हो गया। मैंने इसको कंपेयर किया ए आर ऑफ जीरो से, जीरो पे क्या वैल्यू पड़ी है थ्री, तो ये आ गया भाई ट्रू। जब ये ट्रू आया तो इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे पास जो ये दो लाइनें हैं ये पहली वाली लाइन में पड़ा हुआ है, पहली वाली लाइन में पड़ा है, तो मुझे क्या करना होता है, एस को आगे बढ़ाना होता है। तो मैंने एस को आगे बढ़ा दिया, एस पहले यहाँ पे था, ई पहले यहाँ पे था, एस जो है उठ के यहाँ पे आ गया। अब मेरी कंडीशन क्या कहती है कि यार ये वन है, इसका इंडेक्स जो है फोर है, एस भी यहीं पड़ा हुआ है और ई भी यहीं पड़ा हुआ है। मैंने मिड निकाला दोस्त, मिड कैसे निकला, four plus four by two that is four, यानी कि यही मेरा मिड निकला। और मैंने क्या बोला, इसको कंपेयर करो आ, उसके साथ, one greater than equal to जो भी आपकी ए आर ऑफ जीरो की वैल्यू है वो है थ्री, तो भाई साहब ये आ गया फॉल्स। जब कुछ फॉल्स आता है, मैंने मतलब क्या है, मैंने क्या चेक किया, कोई एक नंबर जो कि इससे बड़ा है कि नहीं है, आ, हमारा रिजल्ट क्या है कि नहीं यार इस नंबर से ना, इस वाले नंबर से छोटा है नंबर, इस नंबर से छोटा है कि क्या मतलब हुआ, आप सेकंड लाइन के अंदर हैं, आप सेकंड लाइन के अंदर हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि दोस्त हमें एंड को अपडेट करना है, यानी कि ऐसे पीछे अपने आंसर की तरफ आना है। तो आपने एंड इक्वल्स टू मिड कर दिया, तो ई की वैल्यू क्या आ गई चार। तो आपने क्या देखा यार, एस जो है वो भी चार हो गया और ई जो है वो भी चार हो गया। हमारा लूप क्या कहता है कि एस लेस देन ई तक चलाना है, तो हम लूप से आउट हो जाएंगे इस केस के अंदर। हमने रिटर्न कर दिया था बाहर आके एस। क्या मैं इसको रिटर्न कर सकता हूँ ई? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हो आप। तो दोनों ही केस में आपके एस और ई सेम नंबर को दर्शा रहे होंगे, तो आप यहाँ भले ही चाहे रिटर्न एस करो चाहे रिटर्न ई करो, दोनों ही केस में आपका Pivot एलिमेंट आप निकाल लोगे। मैं आशा करता हूँ इतनी स्मूथ एक्सप्लेनेशन के बाद मुझे मतलब ऐसा लगा कि मैंने स्मूथ दे दी है, <laughs> बाकी आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि हाँ समझ आया कि नहीं आया, कि आपको Pivot निकालना समझ आ चुका होगा। मैं आशा करता हूँ कि आ गया है और मुझे अंदर से फीलिंग आ रही है कि हाँ मैंने समझा दिया सर अच्छे से, ठीक है, क्योंकि मैं तीन बार पहले बता चुका हूँ ये चीज़ और <laughs> हमेशा कोई टेक्निकल डिफिकल्टी की वजह से मैं शूट नहीं कर पा रहा हूँ। अब देखते हैं आगे, हमने Pivot पढ़ लिया। हमारे सामने सेकंड क्वेश्चन आता है कि यार search in a rotated sorted array, मतलब क्या है इस बात का, हमने रिसेंटली देखा था ना, पीछे जाके देखते हैं एक बार कि ये हमारा Sorted array था, ये हमारा जो था Rotated array था, तो ये एक Sorted rotated, rotated array बन गया इस टाइप का, ठीक है, ये हम समझ चुके हैं। सेवन नाइन वन टू थ्री, तो हमारे पास एक एग्जाम्पल पड़ा हुआ है दोस्त, क्या सेवन नाइन वन टू थ्री, तो ये Sorted भी था और इसको आपने बाद में रोटेट भी कर दिया, तो एक Sorted Rotated array हो गया। इसके अंदर आपको सर्च करना है, आपको एक एलिमेंट दिया जाएगा कि मान लो यार वो टारगेट जो है वो है टू, आपको चेक करना है कि टू इसमें प्रेजेंट है या फिर एब्सेंट है, ये बताना है आपको। सिंपल सी गेम है। मैंने बोला कि यार चीज़ें Sorted है, चीज़ें Sorted है, मगर ग्राफ की फॉर्म में आपको दर्शाने की कोशिश करूं कि दोस्त चलो ग्राफ में दर्शाता हूं तो आपको चीज़ें और अच्छे समझ में आएंगी। यहाँ पे मैं ग्राफ में अगर आपको दर्शाने का ट्राई करूं तो आपको क्या दिख रहा है कि यार एक लाइन ये थी और एक लाइन ये थी, ये जीरोथ इंडेक्स था, ये एन माइनस वन इंडेक्स था, ये स्टार्ट था और ये एंड था, ठीक है। हमें क्या दिख रहा है कि ये एक मोनोटोनिक फंक्शन है, ये वाली लाइन जो है, यानी कि जो ये वाला पार्ट है, मैं इस वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला कि यार ये भी मोनोटोनिक फंक्शन है, यानी मैं ये वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ। ऐसे तो बना था ये, ये सेवन वैल्यू थी, ये नाइन थी, ये वन था, ये टू था, थ्री था, इस प्रकार हमने बनाई थी ना लाइन्स, ठीक है। तो मुझे समझ में आ गया कि दोनों जो है मोनोटोनिक फंक्शन है, तो दोनों में Binary Search अप्लाई कर सकता हूँ। मैं इसमें भी Binary Search लगा सकता हूँ और मैं इसमें भी Binary Search लगा सकता हूँ। सवाल ये है मैं किस में Binary Search लगाऊं, मैं फर्स्ट लाइन पे लगाऊं या मैं सेकंड लाइन पे लगाऊं, मैं फर्स्ट पार्ट पे लगाऊं या मैं सेकंड पार्ट पे लगाऊं, है ना। मैं जीरो से लेके जो फर्स्ट इंडेक्स है उस वाले में लगाऊं या फिर टू से लेके जो फोर्थ इंडेक्स है वहां तक लगाऊं, कैसे पता लगेगा? मैंने भी एक कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया Pivot वाला। देखो दो चीजें हमें यहाँ पर ग्राफ में नोन है। पहला जीरोथ इंडेक्स पे क्या वैल्यू पड़ी है, हमें क्या दिख रहा है सेवन पड़ा हुआ है, ये हमें हमेशा पता होगा। जीरोथ इंडेक्स यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा, जो चेंज नहीं हो रहा, हमें पता है यहाँ पे सेवन है। फिर मैं एन माइनस वन इंडेक्स जो कि लास्ट वैल्यू, लास्ट वैल्यू हमेशा पता रहेगा कि यहाँ थ्री है। बट ऐसा नहीं कि मेरे पास एक लाइन की दोनों वैल्यू पड़ी हो, अगर मेरे पास एक ही लाइन की दो वैल्यू पड़ी हो तो मैं पता लगा सकता हूँ कि यार इसमें Binary Search लगाना है कि नहीं लगाना है, ठीक है। कैसे बताता हूँ, मुझे पता है कि मैं किसी ना किसी तरीके से जो मैंने अभी सीखा है मैं इस वैल्यू इस वैल्यू को निकाल लूंगा, Pivot की वैल्यू को। तो मेरे पास इस लाइन की दोनों वैल्यू पड़ी हुई है, लेफ्ट मोस्ट वैल्यू भी Pivot वाली जो मैं निकाल लूंगा और राइट मोस्ट वैल्यू भी, दोनों पड़ी हुई है। और मुझे एक टारगेट पड़ा हुआ है, तो क्या मैं इस टारगेट को कंपेयर करके निकाल सकता हूँ कि मुझे इसमें Binary Search लगाना है कि नहीं लगाना। खेल क्या था, मुझे Binary Search लगा के चेक करना था कि यार इनमें वो वैल्यू पड़ी है या नहीं पड़ी है। बट दिक्कत कहाँ आ रही थी, हमें पता नहीं है कि मैं फर्स्ट लाइन पे Binary Search लगाऊं या सेकंड लाइन पे Binary Search लगाऊं, वो कैसे पता लगेगा। मैं अगर ये बोल दूं कि आपका जो टारगेट है वो लाई करता है कहां पर, A R R of pivot के बीच में और A R R of N minus one के बीच में, यानी कि अगर आपका टारगेट इस लाइन के बीच में लाई करता है तो आप Binary Search इस लाइन पे लगा दो, ठीक है। Else binary search first line पे लगा दो जो कि ये वाली है। तो यहाँ पे फायदा ये हुआ कि Pivot एलिमेंट निकाल के मैंने ये वाली लोकेशन निकाल ली, मतलब ये वाली वैल्यू निकाल ली, और ये वाली वैल्यू इस एंड की मुझे पहले से पता थी। इन दोनों एंड वैल्यूज के पता होने के कारण मैंने चेक कर लिया कि जो मेरा टारगेट है क्या वो इन दोनों की रेंज में लाई करता है या नहीं करता। अगर वो करता है तो दोस्त इसी में Binary Search लगानी थी, इसी में Binary Search लगानी थी। अगर वो नहीं करता तो भाई इसमें Binary Search लगा दे। क्या मैं लॉजिक समझ में आया? एक बार मैं आपको और समझाता हूँ अच्छे से। मैंने आपको क्या बोला कि यहाँ पे ग्राफ में ना मेरे पास दो लाइन पड़ी हुई है, एक लाइन ये है फर्स्ट, एक लाइन ये है सेकंड। इसमें मेरे पास पता है जीरो इंडेक्स है, इसकी वैल्यू क्या होगी मुझे पता है। ये एन माइनस वन इंडेक्स है, इसकी वैल्यू क्या होगी मुझे पता है। मेरे को एक टारगेट दिया हुआ है कि यार ये टारगेट चेक करो एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता, प्रेजेंट है कि नहीं है। ये फर्स्ट लाइन है, ये सेकंड लाइन है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला यार, या तो मेरा टारगेट इसमें होगा, या तो मेरा टारगेट इसमें होगा, या तो होगा ही नहीं किसी में भी, है ना। बट मैं दो बार Binary Search क्यों लगाऊं, मतलब मैं इसमें क्यों देखूं फिर इसमें क्यों देखूं, है ना, ऐसा अच्छा नहीं लगता। मेरे को पता होना चाहिए कि मुझे किसके अंदर जाके चेक करना है, ठीक है। तो अगर मुझे पता होना चाहिए तो मुझे पहले देखना पड़ेगा कि मेरा टारगेट जो वैल्यू है वो इस लाइन में लाई करता है या इस लाइन में लाई करता है, तो कंपैरिजन करना पड़ेगा। मुझे पता है कि मैं ये वाला एलिमेंट निकाल सकता हूँ क्योंकि ये एलिमेंट जो है Pivot एलिमेंट है। तो अगर मैं बोलूँ कि यार मुझे चेक करना है कि मेरा टारगेट इसमें है या नहीं है, तो कंडीशन क्या बनेगी कि यार A R R of pivot, यानी Pivot इंडेक्स पर जो वैल्यू पड़ी हुई है greater than equal to target then equal to A R R of N minus one, जो ये वाली वैल्यू है। अगर ये कंडीशन जो है वो ट्रू हो जाती है तो इसका मतलब आपका जो टारगेट है वो इस वाली रेंज में लाई करता है। प्रेजेंट है या नहीं है बात की बात है, Binary Search लगा के चेक कर लेंगे, बट वो इस वाली लाइन पर लाई करता है, ये पता लग गया। एल्स दूसरी मतलब ऑब्वियसली सेकंड कंडीशन क्या होगी, अगर इसमें आपकी कंडीशन ट्रू नहीं हुई, अगर आपकी फॉल्स हो गई, तो सिंपल सी चीज़ है, आप कहाँ लाई करते हो, आप फर्स्ट वाली लाइन पर लाई करते हो, ये फर्स्ट लाइन है, ठीक है। तो इसमें Binary Search आप लगा दोगे तो आपकी गेम बहुत सिंपल होगी। आपने पहला स्टेप क्या किया, पहले आपने Pivot निकाल लिया जो कि हमने रिसेंटली सीखा। सेकंड स्टेप क्या हुआ, फिर आपने कंडीशन चेक करी, ये जो हमने यहाँ पे लिखी हुई है, इस कंडीशन के आधार पर आपने चेक किया कि मैं फर्स्ट वाली लाइन में जाऊँ या मैं सेकंड लाइन में जाऊँ। जो भी डिसाइड होता है उसमें आपने क्या करा, Binary Search लगा दी और उसने आपको आंसर दे दिया भाई कि प्रेजेंट है कि नहीं है। बड़ी सिंपल लॉजिक थी ना। पहले हमने Pivot निकाल लिया जिसके लिए हमने एल्गो जस्ट अभी देखी है। दूसरा हमने क्या किया, हमने एक कंडीशन बना रखी है, उसको हमने चेक कर लिया। इस कंडीशन की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ से हमें पता लगा कि मुझे पहली वाली लाइन में जाना है Binary Search लगाना है या सेकंड वाली लाइन में Binary Search लगाना है, आइडिया लग गया। फिर मैंने Binary Search लगा दी और यहाँ से मुझे मेरा आंसर मिल गया जो मुझे बता रहा है कि मेरा जो वैल्यू है वो प्रेजेंट है या एब्सेंट है। ये मेरी एल्गोरिथम हो गई। इस प्रकार से मैं गेम खेलने वाला हूँ। भैया दिखने में और सुनने में तो बहुत बड़ी बड़ी लग रही है, कोड करने में कैसी होगी अभी पता लग जाएगा। बहुत सिंपल है, कुछ भी खास नहीं है इसके अंदर। मैं आपको ये बोलूँगा, मैं कोड अभी थोड़ी देर पहले कर चुका हूँ तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि मैंने किया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले मैंने ये वाला फंक्शन कॉपी कर लिया Pivot निकालने का, दोबारा लिखने का फायदा नहीं ना, सेम चीज़ ही है। मैं गया ऊपर, मैंने इसको चिपकाया, हमें क्या दिख रहा है कि यहाँ वेक्टर यूज़ कर रहे हैं एरे की जगह, तो भाई मैंने भी वेक्टर कॉपी करके यहाँ पे चिपका दिया, ठीक है। और Binary Search का फंक्शन भी आप पहले लिख चुके हैं एक बार, वो भी मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया और चिपका दिया। थोड़ी बहुत हमें चीज़ें चेंज करनी पड़ेगी, जैसे कि यहाँ पे साइज़ की जगह हमने बोला कि स्टार्टिंग हो गई, फिर हमने बोला कि ये एंडिंग हो गई, स्टार्टिंग दे दी यहाँ पे और एंडिंग दे दी यहाँ पे, ठीक है। ये आपको Binary Search का फंक्शन तैयार है। अब हमें सिंपल करना है, कुछ खास मुश्किल चीज़ें नहीं है। हमने क्या बोला कि दोस्त इफ, हमने अपनी कंडीशन लगानी शुरू करनी है। हम बोला कि if k is greater than A R R of pivot, पर Pivot तो निकाला नहीं, तो Pivot निकालो दोस्त। Int pivot is equals to get pivot A R R comma N, pivot निकल गया। दो कंडीशन लगानी थी हमें, पहली ये कि k is greater than equal to A R of pivot and k is less than equal to A R R of n minus one. अगर ये कंडीशन है तो दोस्त राइट वाले पार्ट में यानी कि सेकंड वाले लाइन में Binary Search लगा दे। सेकंड वाले पार्ट कहाँ शुरू होता है, Pivot से, इसका नाम है ए आर आर। शुरू कहाँ से होता है ये, Pivot से, एंड कहाँ पे होता है, एन माइनस वन पे, और वैल्यू क्या है की की के। एल्स वाले पार्ट में क्या करना है, फिर से Binary Search लगा दे। कहाँ शुरू करना है, जीरो इंडेक्स से, खत्म क्या करना है, Pivot माइनस वन तक, के वैल्यू भेज दे और डन। मैंने बोला कि सिंपल था, मैंने कंडीशन लगाई और यहाँ मैंने Binary Search लगा दिया पहली लाइन पे, और नीचे वाली कंडीशन जो एल्स है, नहीं दोबारा समझते हैं, यहाँ मैंने लगाई सेकंड लाइन पे और यहाँ मैंने लगा दिया फर्स्ट लाइन पे, ठीक है। तो इस प्रकार हमारी गेम हो चुकी है। मैं एक बार इसको रन करके देख लेता हूँ। कुछ एरर है, एरर क्या कहता है, क्या आपने कहीं पे एरर लिखा, एरे लिखा उसको वेक्टर में कन्वर्ट कर लो। यहाँ पे एरे लिखा उसको वेक्टर में कन्वर्ट कर लो। मैंने रन कर दिया दोबारा, मेरे सारे टेस्ट के चल गए। मैंने इसको सबमिट कर लिया। मैं इसको सबमिट करता हूँ, देखो पहले मैं कर चुका हूँ इसको यार, ठीक है, बहुत बार गलती हुआ है, सही भी हुआ है। तो यहाँ पर हमने चलाया इसको और हमारा आंसर बिल्कुल सही आ गया। बहुत प्यारा हम खेल रहे हैं, मज़ा आ चुका है, ठीक है। इस प्रकार आपने अपना search in sorted and rotated वाला क्वेश्चन जो है वो कर दिया है, ठीक है। तो पहले मैंने यहाँ पे क्वेश्चन किया, कुछ रॉन्ग आया, उसको मैंने ठीक करके आपको दिखाया कि ये रॉन्ग क्यों है, ये सही क्यों है। <laughs> इस बार पहली बार में सही हुआ, ठीक है। तो तीन बार समझा चुका हूँ ऑलरेडी मैं इस क्वेश्चन को। तो हमें ये चीज़ समझ में आ चुकी है कि हमने क्या किया। अगर हम ध्यान से यहाँ पे लॉजिक को समझने का ट्राई करें एक बार दोबारा, तो हमने क्या किया, हमने सबसे पहले Pivot निकाल लिया। Pivot का लॉजिक हम ऑलरेडी पहले देख चुके हैं। फिर हमने क्या किया, अपने टारगेट को कंपेयर किया कि कौन सी लाइन में मेरा टारगेट एग्जिस्ट करता है, क्या वो पहली लाइन के अंदर आता है या वो दूसरी लाइन के अंदर आता है। अगर वो पहली लाइन के अंदर आता है, अगर वो सेकंड लाइन के अंदर आ रहा है तो भाई साहब सेकंड लाइन में Binary Search लगा दो, नहीं तो पहली लाइन में Binary Search लगा दो। कुछ भी मुश्किल नहीं था, आसान था। दिखने में कोड बड़ा लग रहा है पर चीज़ें बहुत आसान है, ठीक है। तो इस प्रकार आपने ये क्वेश्चन कर लिया और ये क्वेश्चन हल्के में मत लेना, भले यहाँ पर ईजी लिखा हुआ डिफिकल्टी के अंदर, बट एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। इसको हल्के में ना लें और फटाफट से इसको अच्छे से समझ लें और एक दो बार कोड कर लें, लॉजिक को खुद बनाने का ट्राई करें। ये जो मैंने आपको सिखाया है ये थी आपकी पहली अप्रोच, अप्रोच नंबर वन। मैं ये कहता हूँ कि इस पहले तो हम देखते हैं इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या है। इसकी कॉम्प्लेक्सिटी है लॉग एन। कैसे बनी भैया ये, देखो हमने सबसे पहले Pivot निकाला, Pivot के लिए ये वाली फंक्शन कॉल मारी, इस फंक्शन कॉल में देखा हमने Binary Search का लॉजिक लगाया तो ये हमारी ऑल लॉग एन हो गई। प्लस फिर हमने बोला कि यार अगर ये कंडीशन होगी तो यहाँ Binary Search लगाओ, अगर ये होगी तो यहाँ Binary Search लगाओ, तो एक बार और हमने Binary Search लगा दी लॉग एन, प्लस करके आंसर क्या आ गया, ऑल लॉग एन। अच्छा, बहुत प्यारा सोल्यूशन है। लीनियर सर्च से तो अच्छा है, लीनियर सर्च में आप ऑफ एन में करते हैं, यहाँ आपने लॉग एन में कर दिया।
मैं आपको बोलूंगा कि यार यहाँ पे ना एक सेकंड अप्रोच भी एग्जिस्ट करती है, जहाँ पे आप क्या करोगे, आ, एक एरे है वहां पर आप मिडल होगे और आप देखोगे कौन सा वाला पार्ट Sorted है, जो सा भी पार्ट Sorted होगा उसमें जाके आप अपनी टारगेट के बेसिस कुछ कंडीशन लगाओगे, टारगेट के बेसिस कुछ कंडीशन लगाओगे और आप डिसाइड करोगे कि एस और ई को कैसे मूव करना है, यानी लेफ्ट पार्ट में जाऊं कि राइट पार्ट में जाऊं, ये सब आप डिसाइड करने वाले हो। ठीक है, मैं नहीं बताऊंगा क्या चीज़ करनी है, आपको थोड़ा मैंने आइडिया दिया है कि इस लाइन पे सोचो, सोच के ट्राई करना। मैं बोलूंगा कि यार एक थर्ड अप्रोच भी होती है जो कि बेसिकली आपके फर्स्ट के सिमिलर होगी, बट कोड शायद आपको और आधा लिखना पड़ेगा, फिफ्टी परसेंट और छोटा कोड हो जाएगा आपका। क्या कॉम्प्लेक्सिटी तीनों की सेम है? तीनों की कॉम्प्लेक्सिटी सेम ही है, तीनों जो है लॉगरिथमिक टाइम में आपकी होने वाली है। एक अप्रोच मैं आपको बता दी, आप ट्राई करो बाकी की दो अप्रोच सोचने का। ठीक है, तो इस प्रकार आपने ये वाले क्वेश्चन कर लिया और इसमें मेहनत लगी है बहुत ज़्यादा, <laughs> मैंने तीन बार बढ़ा दिया, मैं भी थक गया इस बार तो। ठीक है, आगे चलते हैं। अब मैंने आपको क्या बोला कि दोस्त अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आपकी आंखों के सामने, जो कि Square Root निकालना आपको यूजिंग Binary Search. आपको क्या करना है, Square Root निकालना है यूजिंग Binary Search. ठीक है, मैं एक बार क्वेश्चन आपको निकाल के देता हूं। तो हमारे सामने क्वेश्चन आ गया Square Root का। ठीक है, भले इसको हम किसी और तरीके से भी कर सकते हो, बट अभी मेरा इंटेंट है कि आप इस क्वेश्चन को Binary Search के थ्रू ही मुझे करके दिखाओ। मैंने आपको बोल दिया मुझे Binary Search से आंसर चाहिए, इससे निकाल के दिखाओ। ठीक है, ठीक है, आपको समझ में आ गया, ठीक है भैया ऐसे करो आराम से, कोई बात कर लेंगे, गुस्सा मत करो। मैं ठीक है ब्रो। क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है कि मैं आपको ना इनपुट में एक नंबर दूंगा, मैंने एक नंबर दे दिया ट्वेंटी फाइव, आप मुझे आउटपुट में ना उसका रूट दे देना, Square Root फाइव आंसर आ गया। ठीक है, इस प्रकार आपने आंसर निकाल लिया। क्वेश्चन कहता है कि मैं आपको इनपुट में एक नंबर दूंगा, आउटपुट कहता है कि यार कुछ भी खास नहीं है, इसका Square Root दे देना बस मुझे। मान लो कि ट्वेंटी सेवन का जो Square Root है फाइव पॉइंट टू के आसपास आता हो, मान लो, अज्यूम कर लो। मुझे अभी इसमें इंटरेस्ट नहीं है, मुझे सिर्फ इंटीजर वाला पार्ट चाहिए, आप मुझे आंसर में सिर्फ फाइव दे देना, मैं उसमें खुश हो जाऊंगा। अब हम जो आगे फ्लोट वाला पार्ट है, डेसिमल के आगे वाला पार्ट है, वो भी देखेंगे, बट अभी हम पहले इंटीजर वाला पार्ट करने का ट्राई कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है, दोबारा चलते हैं। क्वेश्चन ने क्या बोला कि यार इनपुट में ना मैं तुझे एट दे दिया, अब तू मुझे आउटपुट निकाल के दे। मैंने बोला आउटपुट सिंपल है दोस्त, आठ कर दे। आठ कैसे निकलता है? टू रूट टू, वो कहाँ करता है वन पॉइंट, मान लो कि टू पॉइंट थ्री के आसपास आ रहा है। मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे आंसर दे दे टू, मैं उसमें खुश हो जाऊंगा। तो ये आपका क्वेश्चन कहता है, इस प्रकार से आपके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, ये चीज़ें मैं समझ में आ चुकी है। अब हम कोड करने का ट्राई करें। <laughs> भैया अप्रोच तो सब डिस्कस करा लो। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो हम एक बहुत प्यारी चीज डिस्कस करने वाले हैं। तो मान लो कि जो मेरा इनपुट था वो था ट्वेंटी सेवन, इसका मुझे Square Root निकालना था। ठीक है, अब इसको समझने का ट्राई करते हैं कि लॉजिक क्या कहता है, लॉजिक क्या कहता है, रिश्ता क्या कहलाता है। ठीक है, तो हमने अब देखना है कि यार किस प्रकार से मैं इसका सोल्यूशन निकालूं। हमारा ब्रूट फोर्स दिमाग क्या कहेगा हमें, हमारा ब्रूट फोर्स दिमाग हमें क्या कहेगा यार गिनती शुरू कर एक से, एक से गिनती शुरू कर और फिर एक का स्क्वायर निकाल, कंपेयर कर ले, दो का स्क्वायर निकाल, कंपेयर कर ले, ऐसे करते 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 कहीं ना कहीं तेरे कोई ना कोई आंसर मिल जाएगा जो कि इसके नज़दीक होगा, वही वाला आंसर होगा।
ठीक है, मैं यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि आपकी कॉम्प्लेक्सिटी जो है इस केस में रूट एन के आसपास होगी। ठीक है, आ, मैंने आपको बोला कि दोस्त मुझे ना लॉग एन चाहिए <laughs> और अगर मैं ग्राफ आपको दिखाऊं बना के तो ग्राफ क्या कहता है कि लॉग एन कुछ इस टाइप का होगा और रूट एन इस टाइप का होगा। तो रूट एन कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी ज़्यादा है, हमें कम वाली चाहिए, तो लॉग एन वाली चाहिए भैया, हमें लॉग एन में निकाल के दिखाओ, Binary Search लगानी है, ऐसा मैंने आपको बोल दिया ऑलरेडी। तो इसको समझने का ट्राई करते हैं। मैंने आपको बोला कि अगर कोई ट्वेंटी सेवन का मुझे रूट निकालना है, ट्वेंटी सेवन मेरा इनपुट है, तो मैं क्या ये बोल सकता हूँ कि मेरा जो आंसर है, जो मेरा आंसर है वो कहाँ लाई करता होगा, वो जीरो से लेके ट्वेंटी सेवन के बीच में कहीं पर लाई करता होगा। क्या ये स्टेटमेंट सही होगी? सही कह रहे हो भैया, बहुत बढ़िया। अगर मेरा जो मुझे सर्च करना है वो 92 है, अगर मेरे एन की वैल्यू 92 है और मुझे रूट 92 निकालना है, तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि रूट 92 जीरो से लेके 92 के बीच में कहीं एग्जिस्ट करता होगा? और बोला हाँ बिल्कुल ठीक है भैया, समझ में आ रहा है, है ना। मैंने बोला कि एन की वैल्यू अगर 37 है तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ रूट थर्टी सेवन जो है वो जीरो से लेके 37 के बीच में कहीं पर लाई करता होगा। 37 के केस में सिक्स पॉइंट समथिंग आएगी, तो सिक्स पॉइंट समथिंग तो इसके बीच में कहीं ना कहीं आता ही है। ठीक है, तो हमें समझ में आ गया भैया क्या बोलना चाह रहे हो आप। तो जो आंसर का ये स्पेस होता है, जहां पर हम कहते हैं कि आंसर जो है इस रेंज के बीच में लाई करता है, इस स्पेस को हम बोलते हैं सर्च स्पेस। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान देना यार, बिल्कुल इसमें इग्नोर मत करना। जिस रेंज के बीच में मेरा आंसर लाई करता है, जहां पर मेरा आंसर हो सकता है, उस रेंज को मैं क्या बोलता हूं कि सर्च स्पेस है ब्रो ये। अब अगर इस सर्च स्पेस को मैं आपको लिख के दिखाऊं तो ये क्या है, zero one two three twenty five twenty six twenty seven. अच्छा ये क्या है, ये तो भैया Sorted है, ये तो भैया मोनोटोनिक फंक्शन है, इसका मतलब मैं इस रेंज के ऊपर Binary Search लगा सकता हूँ। क्या बात है, पकड़ लिया आपने। अगर मैं इसको ग्राफ में प्लॉट करूं, इस हरी वाली सीरीज को, इसकी मैं बात करूं, तो ये तो भैया लीनियर जाएगी और ये तो मोनोटोनिक फंक्शन हो गया, और इसका मतलब मैं Binary Search अप्लाई कर पाऊंगा इसके ऊपर। आपने पकड़ लिया। तो आपने क्या किया कि आपको मैं कोई भी अगर नंबर दे दूं कि यार number is equal to one zero one, आपने बोला कि यार ये जीरो से एक सौ एक के बीच में लाई करता होगा, तो जीरो मेरा स्टार्ट हो गया, एक सौ एक मेरा एंड हो गया, और भाई मैं इस पूरे के ऊपर जो है Binary Search लगा दूंगा। मैंने बोला तो बिल्कुल सही सोच रहा है लड़के, बिल्कुल सही सोच रहा है। एक सिंपल से एग्जांपल के थ्रू मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने आपको क्या बोला कि दोस्त 36 इनपुट में है, इसका Square Root निकाल के दिखाओ। आपने क्या बोला कि भैया इसका आंसर जीरो से लेकर 36 के बीच में कहीं लाई करता होगा। मैंने बोला बिल्कुल ठीक कह रहे हो। आपने क्या बोला कि भैया मैं सबसे पहले मिड निकाल लेता हूँ। मिड आया thirty six upon two that is eighteen. Mid निकाल लिया, 18 यहाँ पर कहीं लाई करता है, ये आपका मिड है।
आपने 18 का स्क्वायर निकाला कि यार चेक करता हूँ कि 18 का स्क्वायर क्या पता 36 के इक्वल ही हो। तो आपने क्या किया, 18 का स्क्वायर निकाला, 18 मल्टीप्लाई 18, भाई साहब ये तो बहुत बड़ी वैल्यू आ गई। ठीक है, 18 का स्क्वायर क्या होता है भाई चेक कर लेते हैं, 324 होता है शायद, एक बार <laughs> चेक कर लेता हूँ मैं। 18 स्टार 18, 324, हमारी मैथ अभी भी कायम है लड़कों। <laughs> 324, 324 तो 36 से बहुत बड़ा है, तो इसका मतलब है कि इसके आगे के जितने नंबर होंगे वो भी सोल्यूशन नहीं हो सकते। भैया क्यों? क्योंकि अगर 18 का स्क्वायर 324 आ रहा है जो कि बहुत बड़ा है, तो 19, 20, 21, 30, 36 इन सब का भी तो स्क्वायर बड़ा ही आएगा। तो मुझे ये पूरा पार्ट जो है ये नेगलेक्ट करना पड़ेगा और मैं कहाँ पे जाऊंगा, लेफ्ट वाले पार्ट में जाऊंगा। तो इसका मतलब मैंने यहाँ पे Binary Search लगानी शुरू कर दी, मैंने एक पार्ट नेगलेक्ट कर दिया राइट वाला, और लेफ्ट वाला पार्ट उठा लिया। ठीक है, तो मेरा दिमाग क्या कह रहा है मुझे कि यार इफ मैंने क्या किया है, mid multiply mid is greater than number, तो इस केस में दोस्त क्या करियो, अपने एंड को उठा के यहाँ पे ले आइयो। तो इस केस में भाई end equals to mid minus one. मैंने बोला कि दोस्त चालाक हो रहे हो, तेज हो रहे हो। फिर आपका जो सोल्यूशन है कहाँ से हुआ, जीरो से लेके एटीन से पहले सेवनटीन तक लगाना है आपको। आपने यहाँ पे लिखना लिखा जीरो से लेके सेवनटीन, आपने मिड निकाला, मिड की वैल्यू क्या आ गई, एट, एट आ गया। एट को हमने कंपेयर किया, कैसे, एट मल्टीप्लाई एट जो कि आ गया चौंसठ, चौंसठ को हमने थर्टी सिक्स से कंपेयर किया, बहुत ज़्यादा यार, जब ज़्यादा होता है तो हमने अभी सीखा, ज़्यादा अगर एट ज़्यादा है दोस्त तो इसके आगे वाला पार्ट भी ज़्यादा होगा, नाइन लूँगा, टेन लूँगा, सेवन कुछ भी लूँगा तो वो भी ज़्यादा ही नंबर प्रोड्यूस करेगा, तो वो भी मेरा आंसर नहीं हो सकता। तो भैया एंड को उठाकर पीछे ले आओ, ये वाली कंडीशन बेसिकली। तो यहाँ पे क्या है, सेवन लिखा है, तो आप आपको आगे जाना है जीरो से सेवन तक। आप जीरो से सेवन गए, आपने मिड निकाला, मिड आ गया थ्री, आपने थ्री का आंसर निकाला थ्री स्टार थ्री, थ्री स्टार थ्री क्या होता है, नाइन, नाइन जो है वो लेस देन थर्टी सिक्स है। अच्छा ठीक है, क्या मैं इसमें दिमाग लगाऊं कुछ? ठीक है, हमने इसमें दिमाग लगाने का ट्राई किया। अगर मेरा कोई भी नंबर कम आ रहा है तो मैं क्या करता हूँ कि यार ये पॉसिबल सोल्यूशन हो सकता है, मुझे नहीं पता एग्जैक्ट सोल्यूशन है या नहीं है, बट एक पॉसिबल सोल्यूशन है, इसको मैं मान सकता हूँ कि एक पॉसिबल सोल्यूशन है। तो मैंने क्या करा, मैंने इसको लिख लिया कि दोस्त इसमें क्या कर, आंसर मैंने इसको स्टोर करा ले, किसमें, जब आपका मिड मल्टीप्लाई मिड जो है वो क्या आ रहा है, लेस देन नंबर आ रहा है। इस केस में आप क्या करो, आंसर को स्टोर करा लो। आंसर आपने स्टोर करा लिया और सर्च को ना, हमें क्या पता कि अगर ये नंबर जो है छत्तीस छत्तीस से छोटा है तो उसके पीछे वाले सारे नंबर का स्क्वायर भी छत्तीस छोटा होगा, तो मैं इसको आगे ले आता हूँ, इसको आगे बढ़ा दे। मैंने बोला कि दोस्त सही समझ रहे हो बिल्कुल, आपने एक और कंडीशन तैयार कर ली, बिल्कुल सही। अब हम आगे गए, थ्री के आगे फोर होता है, अगला एरे बना लिया हमने।
अगला एरे बनाया कहाँ से कहाँ तक, फोर से लेके सेवन तक, सात चार एक पाँच आ गया। तो आपका मिड क्या आ गया, मिड क्या आ गया इस केस में, seven plus four by two that is five. तो आपने फाइव उठाया, इसको आपने मिड बना दिया, फाइव का आपने मल्टीप्लाई किया, स्क्वायर निकाला पच्चीस, पच्चीस जो है लेस देन छत्तीस है, ये वाली जो कंडीशन आपने लिखी है यहाँ पे, यही कंडीशन लगने वाली है। तो आपके आंसर में यहाँ पर स्टोर हो गया क्या, पाँच, जो कि मिड की वैल्यू है, और आपने जो एस आपका था उसको बढ़ा के डाल दिया यहाँ पे, ये था सिक्स। आगे चलते हैं, अब जो आपके नंबर बचे हैं वो क्या बचे हैं, सिक्स और सेवन। इस प्रकार आपने अपना मिड निकाला six plus seven upon two that is six only. तो आप यहाँ आ गए, ये आपका स्टार्ट है, ये आपका एंड है। आपने सिक्स का स्क्वायर निकाला, सिक्स मल्टीप्लाई सिक्स इक्वल थर्टी सिक्स, अरे दो से तो सेम इक्वल इक्वल हो गए। आपने कंपेयर किया ना इसको नंबर के साथ, ये जो है यहाँ से आया है और ये जो है ये आपका नंबर है। अगर मैं पीछे जाके आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो आपको दिख रहा है कि यार ये नंबर है, ये तो मुझे निकालना था, तो इक्वल आ गया। इक्वल केस में सिक्स ही मेरा आंसर है। मैंने कंडीशन क्या लिखी कि यार अगर मिड मल्टीप्लाई मिड जो है वो इक्वल इक्वल आ जाए किसके, नंबर के, तो मेरा आंसर जो है वो रिटर्न कर दे। आंसर क्या है, मिड। एक और कंडीशन तैयार कर लिया आपने। मैंने बोला कि दोस्त बिल्कुल सही जा रहे हो, बहुत बढ़िया जा रहे हो, अब बस कोड करना बाकी है। आपने एक एग्जाम्पल को ड्राई रन करते करते सारी कंडीशन निकाल ली, बस कोड करना बाकी है। कोड में क्या कहते हैं, अगर इक्वल आ जाए तो रिटर्न कर दे। अगली कंडीशन क्या कहती है, अगर बड़ा आ रहा है तो भाई एंड को पीछे ले आ, अगर छोटा आ रहा है तो भाई आंसर स्टोर करके इसको आगे बढ़ा दे। सिंपल, तीन ही कंडीशन होती है ना, या तो बड़ा आएगा या तो छोटा आएगा तो इक्वल आएगा। तीन कंडीशन के थ्रू आपने कोड तैयार कर लिया, इसको लिखने का ट्राई करते हैं एक बार। चलो, मैंने आप एक फंक्शन बनाया जो कि कहता है कि int Binary Search, और यहाँ पर आपका नंबर आ गया। मैंने बोला कि यार ये आपका s जो है वो ज़ीरो है और आपका e जो है वो नंबर है और आपका मिड जो है वो क्या है, s plus e minus s by two. आपने Binary Search लाई और यहाँ पहली कंडीशन आप लिखे कि ए दोस्त, पहले स्क्वायर निकाल लेता हूँ, int square is equals to mid star mid. आपने स्क्वायर निकाल लिया। आपने बोला कि if square is equal to is equal to जो मेरा नंबर है, इस केस में क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा मिड को। मैं बोला बिल्कुल ठीक है भाई। आपने बोला कि if square is less than number, इस केस में क्या करूँगा, अगर मेरा स्क्वायर जो है वो लेस देन नंबर है, इस केस में मुझे क्या करना होता है, आंसर में स्टोर कराना होता है A N S is equals to mid. पर ए एन एस तो बनाया नहीं है, तो बना लो ना यार, int A N S is equals to minus one.
स्टोर करके एस को आगे बढ़ा दूंगा, मिड प्लस वन। अगला केस एल्स, अब देखो इक्वल वाला केस हो गया, लेस देन वाला इक्वल केस हो गया, तो एल्स में आपका ग्रेटर देन वाला केस आएगा। ग्रेटर देन वाले केस में आपने क्या बोला था कि आपके एंड को पीछे लेके आओगे आप, end is equals to mid minus one, और यहाँ पे आपको पता है कि आपको मिड को अपडेट करना होता है, ठीक है। यहाँ पे अपने आंसर को रिटर्न कर दिया, कोड तैयार, ठीक है। अब इसमें एक छोटी सी गलती है जो हम पक्का फंसेंगे अभी। आ, यहाँ पे हम गए, यहाँ पे हमने बोला कि return binary search binary search x. हाँ, हम इसको एक बार चला के देखते हैं हमारे एग्जाम्पल टेस्ट केसेस के ऊपर। ये सही चल रहा है। मैं गया, मैंने बोला एग्जाम्पल टेस्ट केस यूज़ कर लो, मैंने बोला चला के देख, उसने चला के देखा, उसने बोला कि यार अभी भी सही चल रहा है, मज़ा आ रहा है उसको। पर इसमें एक बहुत प्यारी गलती है। क्या गलती है? मान लेते हैं मिड की वैल्यू, मिड अभी एक इंटीजर हमने लिया, मान लेते हैं मिड की वैल्यू जो है वो टू की पावर थर्टी वन के आसपास है। तो अगर वो एक ह्यूज इंटीजर एक ह्यूज इंटीजर से मल्टीप्लाई हो जाए और एक ऐसे इंटीजर में रिजल्ट कर जाए जो कि इंटीजर की रेंज में ही नहीं आता है। इंटीजर की रेंज क्या होती है? माइनस टू की थर्टी वन से लेकर टू की थर्टी वन माइनस वन तक। अगर आपका जो इनका प्रोडक्ट आ रहा है वो एक इंटीजर की रेंज में नहीं आ रहा है, वो थर्टी टू बिट में फिट ही नहीं हो पा रहा है, वो इंटीजर ओवरफ्लो हो चुका है, एक्सेप्शन आ रहा है, तो भैया यहाँ पे आप फट जाओगे, यहाँ पे आप फट जाओगे, आपका आंसर सही नहीं आएगा। तो हमें उस आंसर को सही करना पड़ेगा। चलो सही करते हैं। तो उसके लिए हमें इसको, हमने इसको लॉन्ग लॉन्ग इंट मान लिया, ठीक है, हमने इसको लॉन्ग लॉन्ग इंट मान लिया। और आगे देखते हैं, हमने इतना कर दिया, इतना कर दिया, इतना कर दिया, ठीक है। और अब मेरे हिसाब से हमारा जो कोड है उसे सही से चलना चाहिए। और ठीक है, ठीक है, हमें लगता है कि हमारा कोड चल जाना चाहिए। हम एक बार फिर भी आ, कुछ अच्छे से टेस्ट केस बना के रन कर लेते हैं। हमने लिखा वन जीरो, कैसे लिखे आपको अच्छा टेस्ट केस कैसे बनाया, one zero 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 zero, इसका आंसर आंसर हज़ार आना चाहिए। देखते हैं क्या आता है, हज़ार आ रहा है। आ, तो ये एक ऐसा केस था कि अगर हम यहाँ पे लॉन्ग लॉन्ग नहीं लगाते शायद हम फट जाते। चेक करते हैं, अगर मैं इसको हटा दूँ, मैं इसको हटा दूँ, मैं इसको हटा दूँ और फिर चला के देखूँ तो क्या होगा। अब मैं चलाऊँ अगर इसको तो फट गया। इसी इस चीज़ की हम बात कर रहे थे यार कि यहाँ पे क्या हुआ, पाँच लाख मल्टीप्लाई पाँच लाख हुआ, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर बन गया जो कि इंट में स्टोर नहीं हो सकता, इस वजह से आपका कोड फट जाएगा। बट अगर मैं यहाँ पर लॉन्ग लॉन्ग इंट लगा दूँ और मैं इस कोड को फिर से चला दूँ तो क्या ये चलेगा?
चल गया, ठीक है। तो अब मुझे लगता है कि मैं इसको सबमिट करने वाली हालत में हूँ, मैं इसको सबमिट करूंगा तो शायद ये एक्सेप्ट हो जाए। तो इसको मैं एक बार चला के देख लेता हूँ। मैंने सबमिट कर दिया, ठीक है। तो ये मेरा आंसर जो एक्सेप्ट हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे faster than hundred percent of C plus plus के सबमिशन जितने हुए हैं अब तक। आपको मजा आ गया भैया, आज तो ये तो हंड्रेड परसेंट देखता हूँ, शांति मिल जाती है जिंदगी को, ठीक है। तो आपने Binary Search के द्वारा एक नंबर का Square Root निकालना सीख लिया है, ठीक है, बढ़िया, मजा आ गया। पर भैया हमने अब तक ना सिर्फ इंटीजर वाले पार्ट निकाले हैं, जो इंटीजर के आगे वाला पार्ट है ना वो नहीं निकाला। मान लो कि अगर रूट थर्टी सेवन जो है वो सिक्स पॉइंट वन टू आता है, तो आपने तो सिर्फ सिक्स निकलवाया, वो पॉइंट वन टू कौन निकलवाएगा? मैंने बोला बहुत आसान लड़के, बहुत ज़्यादा आसान है। यहाँ ब्रूट फोर्स खेल के दिखा मुझे कैसे। आपने बोला, मैंने आपको बोला कि सिक्स निकाल लेगा, सिर्फ सिक्स निकाल के दिखा देगा। आपने बोला भैया निकाल के दिखा दूंगा, मजा आ जाएगा। मैं कहा बहुत बढ़िया। अब मैंने आपको बोला कि देख बहुत सिंपल है, एक बार क्या कर, सिक्स उठा, इसमें पॉइंट वन ना ऐड करता जा, तो ये क्या बन गया सिक्स पॉइंट वन। इसका स्क्वायर निकाल और चेक करा ले कि क्या ये थर्टी सेवन से कम आ रहा है, अगर आ रहा है तो उसको आंसर में सेव करा ले, ठीक है। फिर सिक्स पॉइंट टू निकाल, सिक्स पॉइंट टू का स्क्वायर निकाल, चेक कर, सेव करा ले। ऐसे करते करते एक जगह पे मान ले आके फट जाएगा। मान ले सिक्स पॉइंट थ्री पे आके सिक्स पॉइंट थ्री का स्क्वायर तूने कंपेयर करने का ट्राई किया और भाई साहब ये कंडीशन जो है फॉल्स आ गई, रुक जा रुक जा। ये तो क्या चल रहा है, ध्यान से देखो, लूप ही तो चल रहा है, सिंपल लूपिंग चल रही है, कुछ मेहनत नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि दोस्त अब सिक्स पॉइंट टू तो तेरे को पता लग चुका है, एक फिजिबल एक प्यारा सोल्यूशन है तुझे, पर इसके आगे की चीज़ निकालनी है। तो मैंने क्या बोला सिक्स पॉइंट टू तो पता लगा चुका है, अब जीरो पॉइंट जीरो वन ऐड कर, तो इनसे क्या बनेगा सिक्स पॉइंट टू वन आ गया। फिर क्या कर, सिक्स पॉइंट टू वन का स्क्वायर निकाल ले और इसको कंपेयर करा ले, सही है अगर तो सेव करा ले। सिक्स पॉइंट टू टू बन गया, सिक्स पॉइंट टू टू का स्क्वायर निकाल ले, इसको कंपेयर करवा ले, फिर देख ले सेव करवाना है क्या नहीं करवाना। मान ले सिक्स पॉइंट टू थ्री पे जब तूने बनाया तो सिक्स पॉइंट टू थ्री के स्क्वायर पे मान ले ये जो है कंपेयर करते हुए फॉल्स आ गया, तो रुक जा, और प्रिसीजन चाहिए और आगे चाहिए, तुझे पता लगता है सिक्स पॉइंट टू तो सही आ रहा है, सिक्स पॉइंट टू टू ले, जीरो पॉइंट जीरो वन ले, इसके बाद सेम प्रोसेस चला दे। तो एल्गोरिदम तो बहुत सिंपल है, एल्गोरिदम की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत हद से ज़्यादा सिंपल आ चुकी है, ठीक है। बट भैया ये चीज़ तो समझ में आ गई, पर मैं ये करूँगा कैसे, इंप्लीमेंट कैसे करूँ, कोड वाइज कैसे दिखाऊँ मैं इसको। मैंने बोला लड़के बहुत सही बात कर रहा है, तो मैंने ये फंक्शन पहले कॉपी पेस्ट करके अपने पास रख लिया। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे अपना कोड जो है वो पेस्ट कर लिया। मेरे पास एक फंक्शन पड़ा है जो कि मुझे Square Root का इंटीजर दे देता है। मैंने यहाँ लिख दिया, मान लो अच्छा सा नाम दे दिया इसको, Square Root इंटीजर, इस प्रकार लिख दिया, मुझे इंटीजर वाला पार्ट दे देगा, ठीक है। तो यार मेरे पास कोई नंबर है int n, और मैंने बोला कि cout enter the number, आपने जो है नंबर एंटर कर दिया। तो मैंने उसका पहले इंटीजर पार्ट निकाल लिया। आ, मैंने बोला इसको पार्ट वन, मैंने इसके फिर बोल दिया टेम्परेरी सोल्यूशन। टेम्परेरी सोल्यूशन क्या हो गया, और मैंने इसको क्या लिखा ऊपर, इस फंक्शन का नाम था स्क्वायर रूट इंटीजर, इसमें मैंने अपना नंबर दे दिया, तो मेरा इंटीजर वाला पार्ट यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, ये वाली चीज़ हमें समझ में आ चुकी है। अब मान लो मुझे एक डबल नंबर चाहिए, मुझे एक डबल नंबर चाहिए होगा, किस लिए? ये जो आप डेसिमल नंबर बनाना चाह रहे हैं इसको इंटीजर में थोड़ी स्टोर कर पाओगे, इसको डबल में स्टोर करना पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला इसको, मैंने इसको बोला कि मोर प्रिसीजन, इस प्रकार मैंने फंक्शन का नाम दे दिया कि इसको और प्रिसाइज करो, सिक्स से बात नहीं बनी six point one two three इस प्रकार का लेके आओ। यहाँ पे आपने मुझे नंबर दे दिया, यहाँ पे आपने मुझे प्रिसीजन काउंट दे दिया कि मुझे किस नंबर तक जाना है आगे, और क्या है, आपने मुझे टेम्परेरी सोल्यूशन दे दिया इस प्रकार। ठीक है, आगे चलते हैं। तो मैं यहाँ प्रिंट करने का ट्राई करता हूँ। मैंने बोला सी आउट आंसर इज, मैंने फंक्शन कॉल मार दी, मोर प्रेसिजन, यहाँ पे मैंने तीन चीज़ दे दी, एन जो कि हमें इनपुट में मिला है, प्रेसिजन, मान लो मैं तीन डिजिट तक प्रेसिजन चाहता हूँ, ठीक है, कि मैं डेसिमल के बाद तीन डिजिट और चाहता हूँ, और टेम्परेरी सोल्यूशन मेरा ये रहा, टेम्पररी सोल्यूशन, बहुत बढ़िया। अब मुझे बस ये फंक्शन कंप्लीट करना, मेरा काम हो जाएगा। मैंने क्या बोला, एक फैक्टर मैंने अपने पास रख लिया, double factor is equals to one, कैसे यूज़ करने वाले अभी पता लग जाएगा। ठीक है, double factor is equals to one हमने रख लिया, हमने एक फोर लूप चलाया, for int i is equals to zero, और ये हमने कब तक चलाना है, प्रिसीजन तक, इस प्रकार। तो इसमें हमारा जो हमने दिखाया था ना यहाँ पे आपको कि यार पहले जीरो पॉइंट वन ले लियो और फिर जीरो पॉइंट जीरो वन ले लियो और फिर zero point zero zero one ले लियो, इस प्रकार। तो यहाँ पे आप गए, आपने बोला factor is equals to factor divide ten. ध्यान से देखो क्या हुआ यहाँ पे, फैक्टर जो था स्टार्टिंग में वन था और आपने क्या कर दिया है कि यार आपने फैक्टर को टेन से डिवाइड कर दिया, तो वो क्या बन गया, जीरो पॉइंट वन बन चुका है। हमने बना लिया यहाँ पे, स्टार्टिंग केस की जब बात कर रहे थे ना, यहाँ पे हमने अपना जीरो पॉइंट वन जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये जीरो पॉइंट वन ये बना लिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें ऐड करके बस स्क्वायर करके चेक करना है। बहुत बढ़िया। तो मुझे क्या करना है, मुझे इसको बार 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 ऐड करते जाना है, बार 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 ऐड करते जाना है। मैंने क्या बोला कि for int j is equals to zero j, तो मैंने इसको लिखा फॉर जे लिया ये, और जे इसका जो स्क्वायर है वो लेस देन होना चाहिए आपके एन के, और जे में आपको क्या करना है, जे में आपको फैक्टर प्लस कर देना है, j is equals to j plus factor, हर बार आप फैक्टर प्लस करते जा रहे हो। ठीक है, डबल करना पड़ेगा इसको।
और जीरो से स्टार्ट नहीं होगा, ये स्टार्ट कहाँ से होगा, ये आपके टेम्प सोल्यूशन से स्टार्ट होने वाला है। नहीं, आ, आपने एक आंसर रख लिया, double answer is equals to आपका टेम्प सोल्यूशन, और उस आंसर को आपने यहाँ पे दे दिया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही चल रहा है, मज़ा आ रहा है। हाँ, इतना कर लिया आपने। आप जब भी कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो आपका आंसर अपडेट करना है आपको, answer is equals to J. मुझे लग रहा है कि आपको समझ में नहीं आ रहा, मैं आपको समझाऊंगा, टेंशन ना लें, मुझे पता लग गया आपको समझ में नहीं आ रहा। इस प्रकार आपने इस आंसर को यहाँ पे लिख लिया, ये अपडेट हो गया और ये मेरे हिसाब से आपका आंसर बन जाएगा और आपने यहाँ पे आके आंसर रिटर्न कर दिया। मैं एक बार इसको वेरीफाई कर लूँ कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, और तो आपको ये समझ में आ जाएंगी। ठीक है, मुझे मान लो मैंने क्या किया, मैंने इसको चला के देखा एक बार यार, मैंने क्लियर किया, मैंने रन किया, ये कहता है एंटर दी नंबर, मैंने बोला यार थर्टी सिक्स, उसने बोला आंसर इज सिक्स। मैंने दोबारा चलाया, मैंने दोबारा थर्टी सिक्स दिया, उसने बोला आंसर इज सिक्स, मैंने बोला आंसर ठीक है सही दे रहा तो कोई बात नहीं, मैंने थर्टी सेवन दे दिया, उसने बोला सिक्स पॉइंट जीरो एट टू। अब ये सही है कि नहीं चेक कर लेते हैं एक बार। हमने बोला कि थर्टी सेवन का Square Root निकालो Google भैया, सिक्स पॉइंट जीरो एट टू, भाई साहब आंसर तो बिल्कुल सही निकाल के दे रहा है हमारा कोड। ठीक है, हमने बोला कि दोस्त एक सौ एक का निकालियो, एक सौ एक का निकालियो, उसने बोला ten point zero four nine, मैंने यहाँ पे जाके बोला एक सौ एक, ten point zero four nine, तो हमारा कोड तो सही चल रहा है। एक बार मुझे आपको समझाना पड़ेगा बस कि हुआ क्या है। हमने सबसे पहले एक फैक्टर ले लिया, ये फैक्टर वन से इनिशियलाइज कर दिया, क्यों? ताकि जब मैं इसको टेन से डिवाइड करता जाऊँ तो पहली बार में क्या बन जाएगा जीरो पॉइंट वन, अगली बार में क्या बन जाएगा टेन से डिवाइड करके जीरो पॉइंट जीरो वन, अगली बार क्या बन जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन। तो इसलिए हमने ये फैक्टर क्रिएट कर लिया। इसको हम क्या कर रहे हैं, बार बार यहाँ पे प्लस करते जा रहे हैं, आपको दिख रहा होगा। हमने क्या किया, जे को अपने आंसर से इनिशियलाइज किया। आंसर क्या है, टेम्पररी सोल्यूशन इंटीजर वाला पार्ट जो हमने पहले निकाला था, ठीक है, हमने उसको आंसर इनिशियलाइज कर लिया। फिर हम क्या कर रहे हैं, उसके स्क्वायर को कंपेयर कर रहे हैं एन के साथ कि क्या ये लेस देन एन है। अगर ये लेस देन एन है तो भाई आंसर को अपडेट कर दे, आंसर जो है आपका जे हो जाएगा। ठीक है, यही सेम चीज़ हमने यहाँ पे देखी है। ड्राई अगर मैं आपको करके दिखाऊँ ये चीज़, चलो करके दिखाता हूँ। मैंने आपको बोला कि दोस्त अगर मैं मान लो कि मोर प्रेसिजन वाले फंक्शन में आता हूँ, मोर प्रेसिजन वाले फंक्शन में आता हूँ, मैंने इनपुट में आपको दिया नंबर क्या है थर्टी सेवन, प्रेसिजन कितना रखना है तीन डिजिट का, और टेम्पोररी सोल्यूशन क्या आया सिक्स, ये तीन डिजिट मेरे पास आई हुई है। ठीक है, मैं लूप में अगर जाऊँ तो देखो क्या होगा। पहला लूप चल रहा है जीरो से लेकर थ्री तक, आप अंदर आए, फैक्टर जो है वो क्या बन गया जीरो पॉइंट वन, आप अंदर आए, फिर आपका जो आंसर है वो इनिशियलाइज हो गया आपके टेम्पररी सोल्यूशन के साथ जो कि आपका सिक्स। फिर आपने क्या बोला कि सिक्स का स्क्वायर एक बार चेक करो दोस्त, सिक्स का square less than thirty seven है, और फिर आप अंदर आ गए, आपने बोला कि हाँ यार ये तो ट्रू है, आप अंदर तभी आओगे, और आपने बोल दिया कि आंसर अपडेट करके आपने सिक्स कर दिया इस प्रकार। ठीक है, फिर आप गए इंक्रीमेंट करने, आपने बोला कि यार इसको यहाँ पे आंसर की जगह जे लिखो, जो मेरा जे है ना दोस्त उसमें प्लस कर दे, जे प्लस फैक्टर, फैक्टर क्या है 0.1, ये क्या है सिक्स प्लस जीरो पॉइंट वन, ये हो गया six point one, six point one, ये सिक्स पॉइंट वन इस कंडीशन में दोबारा जाएगा, ये क्या होगा सिक्स पॉइंट वन का square less than thirty seven, इस प्रकार। ये जो है ये फॉल्स आ गया, जब फॉल्स आया आप लूप से बाहर आ गए, आप लूप से बाहर आ गए, सेकंड आइट्रेशन में गए, सेकंड आइट्रेशन में आपका फैक्टर जो है दोबारा डिवाइड बाय टेन हुआ, ये हो गया जीरो पॉइंट जीरो वन। जब ये जीरो पॉइंट जीरो वन हुआ आपका आंसर था स्टार्टिंग में भी सिक्स पॉइंट जीरो हुआ पड़ा है, ठीक है, पुराने वाले केस की वजह से। अगर आप यहाँ पे साफ सुथरे तरीके से इसको लिखें दोबारा तो आपने यहाँ पे कंपेयर किया सिक्स पॉइंट जीरो को लेस देन थर्टी सेवन, सही चल रहा है, अंदर आए अपडेट हो गया। आप फिर यहाँ पे गए J is equal to J plus factor, J क्या है सिक्स पॉइंट जीरो, फैक्टर क्या है जीरो पॉइंट जीरो वन, ये आ गया सिक्स पॉइंट जीरो वन इस प्रकार। जब सिक्स पॉइंट जीरो वन बना, आप इस कंडीशन में आपने चेक किया सिक्स पॉइंट जीरो वन का square less than thirty seven, भाई साहब ट्रू आ रहा है। जैसे ही ट्रू आ रहा है तो हमने क्या किया, आंसर को अपडेट कर दिया, answer equal to six point zero की जगह सिक्स पॉइंट जीरो वन। इस प्रकार हम एक सोल्यूशन पूरा लेके आ चुके हैं। कुछ भी मुश्किल नहीं यार, सिंपल आप फोर लूप वाली गेम खेल रहे हो, थोड़ा सा आपको बस दिमाग लगाना पड़ा और आपने कर दिया। आपको समझ में आए करते करते कि फैक्टर जो है डबल वैल्यू है जो मैं ऐड कर रहा हूँ, तो अगर मैं इंटीजर में करूँगा दिक्कत हो जाएगी, तो अपन आराम से इसको भी डबल लेते हैं, सेफ चलते हैं, हीरो नहीं बनते ज़्यादा। तो आपने इस प्रकार मोर प्रेसिजन ऐड कर दिया अपने स्क्वायर रूट वाले फंक्शन में। तो आज के टाइम पे अगर मैं आपको बोलूँ कि दोस्त मैं एक नंबर आपको दूंगा और आप मुझे उसका स्क्वायर रूट निकाल के दोगे और मैं चाहता हूँ कि उसमें डेसिमल डिजिट भी आप मुझे दो, तो आप बोलोगे भैया बहुत आसान है, मैं कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। डन है, हमने ये वाला क्वेश्चन भी कर लिया। हमारी वीडियो की लेंथ अराउंड एक घंटा हो चुकी है। अगला क्वेश्चन हम जो करने वाले हैं वो है book allocation problem. Book allocation problem भैया ठीक है करने तो वाले हैं, बट आपने बोला था कि ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाएंगे, तो नहीं बनाते हैं, ये हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। मैं आपको ये बोलूँगा कि Homework में ना कुछ नहीं करना, इसको आप अगर अपने एंड से थोड़ा समझने का ट्राई कर लो, बुक एलोकेशन प्रॉब्लम को थोड़ा समझने का अगर आप ट्राई कर लें अपने एंड से तो बहुत मजा आएगा। तो एक बार आप अपने एंड से पहले से पढ़ के आए तो जब मैं बुक एलोकेशन आपको पढ़ाऊंगा या मैं आपको एग्रेसिव का वाला क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसको आप जो पढ़ाकू बच्चे नहीं होते स्कूल में, जो पहले से चीज़ें पढ़ के आते हैं, वैसे ही पढ़ के एक बार आना, समझ में आए ना आए बस पढ़ के आ जाना एक बार, उसके बाद मैं समझाऊंगा, तो आपको समझाऊंगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, इतने ही क्वेश्चन करते हैं, आगे बढ़ेंगे और हमारे Binary Search के प्रॉब्लम सॉल्विंग सीरीज के अगले थर्ड लेक्चर के अंदर, जहाँ पे सारे एडवांस क्वेश्चन हम करने वाले हैं, आपको मजा आ जाएगा सॉल्व करने के बाद। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी या। कमेंट सेक्शन में बता के जाना दोस्त कि कैसी चीज़ें चल रही हैं, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। ये वीडियो मैं तीन बार ऑलरेडी पहले शूट कर चुका था, टेक्निकल इशूज़ की वजह से मैं इसको दोबारा में शूट करना पड़ा। तो ये वीडियो मतलब बहुत सही स्मूथ फ्लो में बन गई यार, कोई गलतियां नहीं हो रही है, कोई कोड में कोई गलती नहीं हो रही, रॉन्ग आंसर नहीं आ रहा है, समझा रहा हूँ तो पहली बार मैं समझा पा रहा हूँ, तो ये प्रिपरेशन के फायदे हो जाते हैं। तो ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see ya, take care. ये धतरवाल का है, चलो कोई बात नहीं, बाय बाय।